Hello friends, welcome to my channel. और आज मैं दोस्तों आप लोगों के सामने ये बताने आया हूँ कि Indira Gandhi national open university IGNOU का जो term end examination होता है दोस्तों, उसका tentative date sheet आ गया है दिसंबर 2020 का। आप सबसे पहले ignou dot A C dot in से लॉगिन करें, उसके बाद आप नीचे आएँ, नीचे स्क्रॉल करके आप देख सकते हैं यहाँ पे ये न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट, इसमें देखिए है आपका date sheet, tentative date sheet है दोस्तों दिसंबर 2020 term end examination. Okay friends, तो इसके बाद आपको क्या करना है, इस पे आप यहाँ क्लिक कर लीजिए। जैसे आप क्लिक कीजिएगा दोस्तों ये आपका खुल जाएगा। यहाँ पे देखिए आप एक चीज़ देख सकते हैं अनाउंसमेंट के नीचे click here for tentative date sheet. आप देखिए ऊपर है tentative date sheet for December 2020 term end examination. ये tentative date sheet है दोस्तों, final date sheet आने वाला। ये अपडेट हुआ है 28 दिसंबर को। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो आप जाइएगा तो आपको ये tentative date sheet मिल जाएगा दोस्तों। देखिए यहाँ भी है 28 दिसंबर 2020 को आया ये। ये है tentative date sheet for December 2020 term end examination. ठीक है दोस्तों, ये है आपका दो तीन चीज दिया हुआ है कि आपको क्या लाना है क्या नहीं लाना है। आप पैसे पूरे जमा कर दिए हों, अगर आप फॉर्म भर चुके हैं तभी आप एग्जामिनेशन में बैठ सकते हैं। उसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शन है कोविड नाइन्टीन को लेके, वो आप देख लीजिए, पढ़ लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको देखना होगा नीचे, जैसे आप स्क्रॉल कीजिएगा तो नीचे आइएगा, देखिए इसमें एक इंपॉर्टेंट डेट्स ये है दोस्तों, जो पेपर है ये देखिए, question paper of the following programme या course will be objective type. Objective type होगा, ओ एम आर सीट पे होगा दोस्तों, उसमें आपको कलर करना होगा जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में लिया जाता है। उसमें बी पी पी का है अलग से, बी डी पी का अलग है, सबका अलग अलग है। इसमें देख लीजिए अगर आपका कोई कोर्स हो तो ये सभी जो होंगे वो objective type O M R sheet में होंगे, कलर करना होगा इसका आंसर देख के। ओके फ्रेंड्स, इसके बाद जो आंसर होगा आपका, उसके आगे आता हूं कि कोई भी चेंजेस नहीं है दोस्तों इसमें। अगर आप चाहते हैं कि एग्जाम का डेट या सेशन चेंज कर दें तो इसमें नो चेंजेस कर सकते हैं, कोई भी चेंज नहीं होगा दोस्तों। ओके फ्रेंड्स, देखिए request for change in date and session of the exam will not be entertain in case, किसी भी केस में ये एंटरटेन नहीं किया जाएगा आपको, मतलब आप बदल नहीं सकते ना डेट ना सेशन। ओके फ्रेंड्स, तो इसके बाद हम आते हैं आगे। देखिए इसके बाद है हमारा प्रोग्राम कोड है, उसके बाद डेट है। तो डेट देखिए दोस्तों, दो तीन चीज इंपॉर्टेंट होता है, डे एंड डेट। ये 8 फरवरी से स्टार्ट है एग्जाम और 1 पीएम और इवनिंग सेशन 2 से 5 पीएम। और उसके बाद आप इसमें देखिए ये जो दिया हुआ है टोटल कोर्स और टोटल प्रोग्राम। तो टोटल कोर्स और टोटल प्रोग्राम सब में है। इसमें से आपका अगर जो भी पेपर है उसी के हिसाब से यहाँ आपका डेट दिया हुआ है। चाहे इसमें मिलेगा तो समझिए 10 से पेपर है, इसमें मिलेगा तो समझिए 2 से पेपर है। ओके फ्रेंड्स, इसी तरह आप टोटल एक टू जेड आप देख सकते हैं। फिर नीचे टोटल जितना कोर्स है दिया हुआ है आप सर्च मार लीजिए। अगर नहीं आपका खुल रहा है ये लिंक तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे रहा हूं दोस्तों, वहां से क्लिक करके आप डायरेक्ट आंसर ये डेट शीट पे आ सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, और दोस्तों को जरूर शेयर करें ताकि उनको भी इस चीज़ का बेनिफिट मिल सके। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू, धन्यवाद।